चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी अगली एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 4.4, द्विघात समीकरण की अंतिम एक्सरसाइज, पाँच सवालों की एक्सरसाइज है। कोशिश करेंगे इसी वीडियो में ये पूरी एक्सरसाइज आपकी खत्म हो जाए और आज द्विघात समीकरण का अंत हो जाए। ठीक है, आज पूरी तरह से इसका वध कर देना है। तो एक्सरसाइज 4.4 में पहले टॉपिक देखते हैं, किस टॉपिक पर हमें ये एक्सरसाइज समझनी होगी। मूलों की प्रकृति, मूलों की प्रकृति के बारे में समझना है। ठीक है, क्या होती है मूलों की प्रकृति? हमने आपको बताया था, श्रीधराचार्य का सूत्र बताया था, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. ये जो अंडर रूट के अंदर b square minus four a c है ना, यही है आपकी भविष्यवाणी करने वाले, और यही आपको बताते हैं कि आपके मूलों की प्रकृति कैसी होगी। ठीक है, ये अगर किसी द्विघात समीकरण का b square minus four a c निकाल लीजिए तो आप बड़े आसानी से यह भविष्यवाणी कर सकते हो कि भाई द्विघात समीकरण आपके जो मूल होंगे वो कैसे होंगे, हम ये बता सकते हैं। वो कौन-कौन से होंगे ये तो नहीं बता सकते हम, ठीक है, लेकिन वो कैसे होंगे ये बता सकते हैं। कैसे होने का मतलब वास्तविक होंगे, काल्पनिक होंगे, एक समान होंगे या फिर भिन्न भिन्न होंगे। इतनी बातों की जानकारी हमारा ये b square minus four a c देता है, जिसको हम किस नाम से जानते हैं? विविक्तकर के नाम से जानते हैं। क्या है ये? वी विविक्तकर, ठीक है, विविक्तकर है आपका ये, डिस्क्राइमिनेंट इसे बोलते हैं, डिस्क्राइमिनेंट जिसे हम डी से निरूपित करते हैं। D, D is equal to b square minus four a c. ये ए बी सी से तो आप मिले ही हो। ए का मतलब एक्स स्क्वायर का गुणांक, बी का मतलब एक्स का गुणांक और सी का मतलब अचर पद या फिर एक्स की पावर जीरो का गुणांक, ऐसा भी बोल सकते हो। ठीक है, जहाँ लिख लीजिए चीजों को, जहाँ ए क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, बी क्या है, एक्स का गुणांक और सी क्या है, अचर पद। ठीक है, सी क्या है आपका, अचर पद है। तो इस प्रकार से चीजें हैं आपकी, और d is equal to b square minus four a c, ये है हमारा विविक्तकर का सूत्र। किसी क्वेश्चन में हमें डायरेक्ट पूछ सकता है कि निम्न द्विघात समीकरण के विविक्तकर ज्ञात कीजिए, ठीक है, या इनकी मूलों की प्रकृति बताइए। मूलों की प्रकृति बताना कि अगर कहता है तो हमें b square minus four a c निकाल करके हम उसकी प्रकृति बताएँगे। कैसे बताएँगे, यहां पर देखिए, यदि आपका ये जो डिस्क्रिमिनेंट डी है, अब डी का मान क्या होता है, B square minus four A C, समझ गए ना। अब डी से हम कंपेयर कर रहे हैं, अगर डी का मान आपका जीरो से बड़ा है, जीरो से कंपेयर होगी इसकी हमेशा, ठीक है। अच्छा, जीरो से आप कितनी तरह से कंपेयर कर सकते हो भाई डी, या तो आप जीरो से बड़े होगे या फिर जीरो के क्या होगे, बराबर होगे, या फिर जीरो के क्या होगे, छोटे होगे। तीन ही कंडीशन तो बनेगी। चाहे यहां पर आप लिख सकते थे इसको B square minus four A C, D is equal to B square minus four A C का मान B square minus four A C, ऐसे भी बता सकते थे आप, ठीक है। अगर आपके D B square minus four A C का मान जीरो से बड़ा है तो मूल कैसे होंगे, वास्तविक, मूल वास्तविक होंगे वह असमान होंगे। अगर जीरो के बराबर है तो भी वास्तविक होंगे, लेकिन यहां पर समान होंगे, दोनों मूल एकदम सेम टू सेम आएंगे, ठीक है। लेकिन अगर जीरो से छोटा आ रहा है तो मूल आपके वास्तविक नहीं होंगे, काल्पनिक होंगे, ठीक है। मूल कैसे होंगे, काल्पनिक होंगे, काल्पनिक व असमान होंगे, असमान, समान और असमान, ठीक है। समझ जाओगे आप ना, बैठ के लिख रहे हैं थोड़ा सा सही नहीं हो रहा है, असमान, ठीक है, लिख ही देते हैं। आसमान की आसमान, आसमान, असमान, चलो कुछ भी हो यार, आसमान मतलब अलग अलग, भिन्न भिन्न, आसमान छोड़ो ही।
भिन्न भिन्न, समान, भिन्न भिन्न। ठीक है? तो b square minus four c अगर ज़ीरो से बड़ा होता है तो मूल वास्तविक होंगे और भिन्न भिन्न होंगे। अगर ज़ीरो के बराबर होता है तो वास्तविक और समान होंगे। अगर ज़ीरो से छोटा होता है तो काल्पनिक और भिन्न भिन्न होंगे। यानी मूल समान होने की कंडीशन सिर्फ़ ज़ीरो वाले में है। बात समझ में आ गई? तो ये इतनी सी चीज़ें हैं हमें जो समझनी है और इसी पर आधारित हमारी एक्सरसाइज 4.4 है। ठीक है, इतनी चीज़ों को आप नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। चलिए एक्सरसाइज 4.4 पहले क्वेश्चन में आपको बताना है, निम्न द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए। यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात भी कीजिए। ठीक है, सब में पहले आपको b square minus four c निकालना। हम एक क्वेश्चन बता देते हैं सेकंड वाला। क्या है? Three x square minus four under root three x plus four is equal to zero. ठीक है, इसकी a x square plus b x plus c is equal to zero, ये क्या है आपका? द्विघात समीकरण का व्यापक रूप है, स्टैंडर्ड फॉर्म है। से तुलना करने पर, से क्या करने पर? तुलना करने पर a is equal to three, x square का गुणांक, b is equal to x का गुणांक, b क्या है आपके? X का गुणांक है, x का गुणांक क्या है? चार अंडर रूट तीन, चिन्ह सहित माइनस चार अंडर रूट तीन, अचर पद c क्या है? चिन्ह सहित चार। ठीक है, अब निकालेंगे इसका हम विविक्त कर, d is equal to b square minus four a c. ठीक है, वैल्यू पुट करो, बी स्क्वायर, बी क्या है आपका? माइनस चार अंडर रूट तीन, तो बी का स्क्वायर माइनस फोर ए कितना है? तीन, सी कितना है? चार। माइनस का वर्ग करोगे प्लस हो जाएगा, चार का वर्ग करोगे सोलह हो जाएगा, अंडर रूट तीन का वर्ग करोगे तो अंडर रूट तीन खत्म हो जाएगा, चार चौक सोलह, सोलह दो सोलह तिया अड़तालीस, तो यहाँ भी सोलह तिया अड़तालीस, यहाँ भी सोलह तिया अड़तालीस, अड़तालीस में से अड़तालीस चला गया, क्या हो गया? जीरो आ गया। और डी अगर आपका जीरो आ गया, इसका मतलब दोनों मूल वास्तविक हैं और क्या है? काल्प ओ, एक समान है। और बोला गया है कि अगर मूलों का अस्तित्व हो, मूलों का अस्तित्व कब नहीं होगा? जब वो काल्पनिक मान आएँगे। हरी बात समझ, जब मूलों का अस्तित्व, अस्तित्व की अगर बात करें हम, तो अगर उनके मान काल्पनिक हैं, अगर उनके मान क्या है, काल्पनिक है, तभी मूलों का अस्तित्व हम कहते हैं कि मूलों का अस्तित्व नहीं है। ऐसा नहीं कि मूल नहीं निकलेंगे, मूल निकलेंगे, काल्पनिक मान आएँगे, लेकिन काल्पनिक मान आने वाली दशा को हम मूलों का अस्तित्व नहीं है बोलते। समझ में आ गई? तो इसमें मूलों का अस्तित्व है, चूंकि d is equal to zero, अतः मूल वास्तविक व समान होंगे। ठीक है, अब इसका आप गुणनखंड करके निकाल लेंगे, बाकी का काम आपका है, मूलों को निकाल लेंगे आप। ठीक है, ये पिछली एक्सरसाइज में आप करते आए हो, आगे नहीं बताएँगे हम। ओके, सारे क्वेश्चन में ऐसे करना है, जिसमें भी काल्पनिक आ गया, डी का मान क्या आ गया, माइनस में आ गया होता, ज़ीरो आ गया, बड़ा आया होता दो चार दस बारह, तो भी आपको निकालना पड़ता। अगर यहाँ पर माइनस पांच माइनस छह यानी माइनस में कोई चीज आ गई होती, b square minus four C तभी तो ज़ीरो से छोटा होता, माइनस में अगर आया होता तो लिख देते, क्योंकि d is less than zero, d का मान ज़ीरो से क्या है, छोटा है, अतः मूल काल्पनिक व असमान होंगे, अर्थात मूलों का अस्तित्व नहीं है। सुन रहे हैं बात समझ में? अगर आपके d का मान क्या आया होता है, ज़ीरो आया होता, d का मान कितना आया होता, माइनस छह आ गया होता, माइनस में समथिंग कुछ भी आ गया होता तो क्या लिख देते आप, d is less than zero, क्योंकि d is less than zero, अतः मूलों का अस्तित्व नहीं है, ऐसे ही लिख देते बस, अतः मूलों का क्या है, अस्तित्व नहीं है। समझ गए इतनी बात? क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं। निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का मान ज्ञात कीजिए कि उनमें दो बराबर मूल हों। दो मूल कैसे हों, बराबर हों। बराबर मूलों का गुण रखने वाले द्विघात समीकरण का विविक्त कर हमेशा ज़ीरो होता है। देखिए ये, इसका अगर जब आप अभी मूल निकालेंगे तो दोनों मूल इसके सेम टू सेम आएँगे। ठीक है, और सेकंड वाले क्वेश्चन जो हम स्टार्ट करने चल रहे हैं, इसको नोट कर लीजिए, जो हम स्टार्ट करने चल रहे हैं उसमें यही बोला जा रहा है कि निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए कि उसके दोनों बराबर मूल हों। ये क्वेश्चन नंबर वन का सेकंड पार्ट था। क्वेश्चन नंबर टू का कौन सा पार्ट, इसमें भी दो पार्ट हैं। चलिए सेकंड वाला हम हल कर देते हैं। जो चीजें आपको कठिन लगती हैं वही हम हल कर रहे हैं। के एक्स इंटू ब्रैकेट में है एक्स माइनस टू और प्लस सिक्स। ये देखिए द्विघात समीकरण का फॉर्मेट ही नहीं है, तो पहले तो इसको द्विघात समीकरण में कन्वर्ट कीजिए। के एक्स की गुणा एक्स में कराइए कितना हो जाएगा, के एक्स स्क्वायर, के एक्स की गुणा माइनस दो में कराइए कितना हो जाएगा, माइनस टू के एक्स प्लस कितना सिक्स बराबर ज़ीरो। एक्स स्क्वायर है, एक्स की एक घात है, जीरो घात है। अब बनाइए द्विघात समीकरण, ठीक है, A x square plus b x plus c is equal to zero से क्या करने पर, तुलना करने पर, तुलना करने पर ए इज इक्वल टू कितना k, b is equal to कितना minus two k, c is equal to कितना छह। ठीक है, चूंकि दोनों मूल समान हैं, चूंकि दोनों मूल क्या हैं, समान हैं, अतः b square minus four A C जो है हमारा, वो किसके बराबर आएगा? ज़ीरो के बराबर आएगा। चाहे आप लिख सकते थे डी बराबर ज़ीरो, चाहे आप डायरेक्ट डी का फार्मूला ही लिख दो कि b square minus four A C का मान क्या होगा? ज़ीरो होगा। अब ये समीकरण हमें दिया गया है, इस समीकरण में अगर इन तीनों में से हमें एक अज्ञात राशि मिल जाए तो उसका मान आसानी से निकाल सकते हैं। और देख लो आप, एक ही अज्ञात राशि है। बी स्क्वायर का मान रखो, बी स्क्वायर कितना है? माइनस टू के। तो माइनस टू के का क्या कर दिया हमने? स्क्वायर कर दिया। माइनस फोर ए कितना है? के है। सी कितना है? सिक्स है, बराबर ज़ीरो। सही रखा है ना? Four A C, B square minus four A C. अब माइनस का वर्ग करोगे प्लस हो जाएगा, दो का वर्ग चार, फोर के स्क्वायर माइनस छह चौक चौबीस के इज इक्वल टू किसके? ज़ीरो के। ये भी देखो एक दो घात बन गया, इसका मतलब यहाँ से भी के के दो मान आएँगे। कैसे आएँगे? पहले तो चार कामन लेकर खत्म करो, चार के साथ साथ के भी कामन होगा भाई, फोर कामन हो जाएगा, के कामन हो जाएगा, और क्या आ जाएगा आपका? आ, चार चला गया, के बचा, चार छक चौबीस, के माइनस सिक्स बराबर ज़ीरो। तो अगर देखो यहाँ भी ये क्या है, दोनों चीजें गुणा के संबंध में है। अगर आप यहाँ फोर के के रोकते हो तो के माइनस सिक्स ये पूरा ब्रैकेट उधर ज़ीरो के बटे में जाकर के खत्म हो जाएगा, four k is equal to zero आ जाएगा। यानी यदि four k is equal to कितना? ज़ीरो, तो implies that k is equal to कितना? ज़ीरो, और यदि k minus six is equal to zero तो implies that k is equal to six. K के दो मान आएँगे यहाँ पर, ठीक है। देखो चीजों को आप यहाँ से फिर से देखिए थोड़ा, यहाँ से चीजें कैसे आप गलत करते अभी, के का एक ही मान कैसे आता आपका, अगर आप पक्षांतर कर देते इसको फोर के स्क्वायर माइनस चौबीस के इज इक्वल टू ज़ीरो को अगर आप ऐसे लिख देते कि फोर के स्क्वायर यही है, चौबीस के उधर भेज दो, प्लस में हो जाए। अब एक के से इसका पावर खत्म हो गया तो फोर के इक्वल टू चौबीस, तो के इक्वल टू चार छक चौबीस, के का मान आप सिक्स निकाल देते, बोलते एक ही मान तो आ रहा है, दूसरा कहाँ से आ रहा है? दूसरा मान तभी आएगा जब आप कॉमन लोगे, ठीक है, कॉमन लोगे तभी यहाँ से के का मान क्या आएगा, जीरो आएगा। तो इस बात पर जरूर गौर कीजिएगा, ठीक है, ये गलती ना होने पाए। आंसर आ चुका है आपका, के के दो मान आएँगे, जीरो और छह, दोनों ही मानों के लिए इसके दोनों मूल क्या होंगे, समान होंगे। ओके, नोट कर लीजिए, इसका फर्स्ट वाला पार्ट आप स्वयं लगाइएगा। क्वेश्चन नंबर तीन पे चलते हैं हम। क्या एक ऐसी आम की, क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है, अच्छा, जिसकी लंबाई चौड़ाई से दो गुनी हो और उसका क्षेत्रफल 800 मीटर स्क्वायर हो, यदि है तो उसकी लंबाई व चौड़ाई ज्ञात कीजिए।
तो भाई सिंपल सा क्वेश्चन है कि भाई आम की बगिया बनाना संभव है। संभव तो तब होगा जब उसके जो मूल वूल वगैरह आएँगे वो काल्पनिक ना आए, वास्तविक आए, जिसकी लंबाई चौड़ाई से दो गुनी है। तो चौड़ाई को मान लीजिए एक्स। हम रफली क्वेश्चन को लगा रहे हैं, आप बढ़िया से समझिएगा, क्वेश्चन इजी है, लगा लेंगे आप। चौड़ाई को क्या मान लेंगे आप, एक्स मान लेंगे। तो चौड़ाई से दो गुनी है कौन, लंबाई। चौड़ाई हो गई उसकी कितनी, एक्स, तो लंबाई कितनी हो जाएगी, दो गुनी है तो टू एक्स हो जाएगा। क्षेत्रफल दिया गया है 800 मीटर स्क्वायर, तो ये क्या है, लंबाई और चौड़ाई है किसकी, आम की बगिया की, आयताकार है, ठीक है। आयताकार तो कहीं नहीं दिया गया, लेकिन लंबाई और चौड़ाई अगर दी गई है तो कंफर्म है ये क्या है, आयताकार ही है। इसका क्षेत्रफल कितना दिया गया है, 800 मीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल क्या हो गया, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी दो एक्स गुणे कितना, एक्स बराबर किसके, 800 के। तो ये हो जाएगा आपका two x square is equal to किसके, 800 के। एक्स स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, दो से काट दोगे 400 आ जाएगा आपका ये, और एक्स बराबर क्या आ जाएगा यहाँ पर, प्लस माइनस अंडर रूट चार सौ। तो x is equal to plus minus चार सौ का वर्गमूल कितना होता है, 20। निगेटिव मान छोड़ दोगे, एक्स इक्वल टू क्या लोगे आप, पॉजिटिव मान लोगे, ठीक है। यहाँ पे ऐसे लिख दो, माइनस नेग्लेक्ट लिख देते हैं, एन इजी नेग्लेक्ट, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू कितना, प्लस बीस लोगे आप, ठीक है। तो एक्स क्या माना था आपने, चौड़ाई 20 आ गई और 20 दुनाई 40, लंबाई क्या आ गई, 40 आ गई, अर्थात ऐसी बगिया बनाना संभव है, ठीक है। रफली लगाए यहाँ पर, माना बगिया की चौड़ाई बराबर एक्स, तो लंबाई बराबर एक्स, क्षेत्रफल बराबर, ठीक है। लगा लीजिए, ऐसे ही लगा लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री था ये, समझ में आ गया। चौथा है, क्या निम्न स्थितियाँ संभव है, यदि है तो उसकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। दो मित्रों की आयु का योग 20 वर्ष है, दो मित्रों की आयु का योग कितना है, 20। एक मिनट।
देखिए क्वेश्चन में जो ये बार बार पूछ रहा है क्या निम्न स्थितियाँ संभव है, इसका बस यही मंशा है कि कहीं b square minus four A C आप जरूर निकालिए और देखिए कि क्या उसके मूल वास्तविक हैं। अगर मूल काल्पनिक हैं तो मूलों का अस्तित्व ही नहीं होगा और उस दशा में जो भी चीजें होंगी हमारी वो संभव नहीं होंगी। ठीक है भाई, इसी का भी मूल वास्तविक आ गया होता है, यानी दोनों मान निगेटिव में आ गए होते किसी तरह से, तो आप बोलते भाई लंबाई चौड़ाई कभी निगेटिव में थोड़ी होती है। सुना है आपने कभी कि आपके दरवाजे की लंबाई माइनस बीस सेंटीमीटर है? ठीक है, कोई भी मेजरमेंट लंबाई चीजें क्या होती है, कभी निगेटिव नहीं होती हैं। तो यहाँ भी पूछा क्या स्थितियाँ संभव हैं, तो वर्तमान आयु बतानी है हमें। देखते हैं क्वेश्चन क्या है। दो मित्रों की आयु का योग बीस वर्ष है, चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल अड़तालीस था, चार वर्ष पूर्व था, ठीक है, गुणनफल। तो इस कंडीशन से समीकरण बना लेते हैं और पहली वाली शर्त से मान लेते हैं दो मित्रों की आयु का योग कितना है, बीस वर्ष है। माना पहले मित्र की आयु, क्वेश्चन नंबर फोर, माना पहले मित्र की आयु, माना पहले मित्र की आयु बराबर कितनी, एक्स वर्ष। माना पहले मित्र की वर्तमान आयु लिख लिए होते, माना पहले मित्र की वर्तमान आयु क्या है, वर्तमान आयु है ना, हिंदी उतनी मत ध्यान दीजिए, समझिए। माना पहले मित्र की वर्तमान आयु बराबर कितनी, एक्स वर्ष। तो दोनों का योग कितना है, बीस वर्ष। अगर एक दस साल का, दूसरा भी दस साल का, एक बारह साल का, दूसरा आठ, आठ कैसे आया, बीस में से बारह घटा करके, यानी हम भी बीस में से एक्स घटा दे तो दूसरे मित्र की वर्तमान आयु कितनी हो जाएगी, बीस माइनस एक्स, क्योंकि तभी दोनों को जोड़ लो, देखो दोनों का योगफल बीस आना चाहिए, एक्स जोड़ लो और क्या जोड़ लो, बीस माइनस एक्स जोड़ लो, देखो कितना आएगा, एक्स एक्स कैंसिल होगा कितना आ जाएगा, बीस आएगा ना, इतनी वर्ष। अब बोल रहा है कि चार वर्ष पूर्व, चार वर्ष पहले की बात की रही है, तो चार वर्ष पूर्व पहले मित्र की आयु, पहले मित्र की आयु, भाई चार साल पहले जा रहे हैं, चार साल इसकी आयु घटा दो, ठीक है, चार वर्ष पूर्व दूसरे दूसरे मित्र की आयु कितनी हो जाएगी? जितनी है भाई दूसरे मित्र की आयु, उसमें से भी चार घटा दो। तो भाई बीस में से चार घटा दो, कितना हो जाएगा ये? सोलह सोलह माइनस एक्स वर्ष। तो इस तरह से हम चार वर्ष पूर्व दोनों मित्रों की आयु तक पहुँच गए हैं। और चार वर्ष पहले क्या हुआ था इनकी आयु में? कह रहे हैं चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल अड़तालीस था। तो प्रश्नानुसार इन आयु का गुणनफल, पहला मित्र कौन है? पहले मित्र की आयु x माइनस फोर, दूसरे मित्र की आयु सोलह माइनस एक्स, और इनकी आयु का क्या गुणनफल कितना था? अड़तालीस। चलिए इसको सॉल्व कीजिए, गुणा कराइए, एक्स की गुणा सोलह में होगी कितना हो जाएगा? सोलह एक्स, एक्स की गुणा माइनस एक्स में होगी कितना हो जाएगा? माइनस एक्स स्क्वायर, माइनस चार की गुणा सोलह में कराइए, सोलह चौके चौसठ, माइनस चौसठ, और माइनस चार की गुणा माइनस एक्स में होगी प्लस चार एक्स। अड़तालीस को इधर उठा लाइए, अड़तालीस बराबर किसके? जीरो के, माइनस एक्स स्क्वायर। फिर एक्स वाले चीजें कहाँ है? चार एक्स है और सोलह एक्स है, दोनों ही प्लस के हैं तो बीस एक्स हो जाएगा। फिर माइनस का चौंसठ और माइनस का अड़तालीस, दोनों माइनस के हैं, जुड़ जाएँगे, आंसर भी माइनस में आएगा। आठ चार बारह के दो हासिल लाओ एक, छः चार दस, दस और एक ग्यारह, एक सौ बारह। माइनस से गुणा करा के एक्स स्क्वायर वाली चीज को धनात्मक कर लीजिए, ये प्लस तो ये माइनस और ये भी क्या हो जाएगा आपका, माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अच्छा, यहाँ गुणनखंड करने से पहले इसका b square minus four A C निकाल लीजिए, ठीक है। B square minus d is equal to कितना, b square minus four C, और पता चल जाए इसके मूलों का अस्तित्व है या नहीं है। बी स्क्वायर, बी कितना आपका माइनस बीस है, माइनस बीस का क्या वर्ग, minus four A C, four into A कितना एक, एक्स स्क्वायर गुणांक कितना एक, और सी, सी का गुणांक कितना है एक सौ बारह, गुणांक कह रहे हैं, अचर पद कितना है एक सौ बारह। चलिए बीस का वर्ग कीजिए कितना आ जाएगा चार सौ, यहाँ पर एक सौ बारह गुणे कितना चार, एक सौ बारह गुणे क्या चार दुनाई आठ, चार इक्के चार, फिर चार इक्के चार, चार सौ अड़तालीस। तो चार सौ माइनस चार सौ अड़तालीस करोगे कितना आ जाएगा आपका, माइनस अड़तालीस आ जाएगा। देखिए b square minus four A C निकालना यहाँ पर हमारे लिए फायदेमंद हो गया, क्योंकि डी का मान आ गया किसमें, ऋणात्मक में, ठीक है। अब यहाँ पर हम लिखेंगे चूँकि d is less than zero, अतः मूलों का अस्तित्व नहीं है।
अतः मूल काल्पनिक होंगे, ऐसा भी लिख सकते हो। मूल क्या होंगे? अतः मूल काल्पनिक होंगे। ठीक है, और किसी की आयु कभी माइनस में नहीं हो सकती है। ठीक है, अतः दी गई स्थिति, ये पूछा है ना, दी गई स्थिति संभव नहीं है। अतः दी गई स्थिति, दी गई स्थिति स्थिति संभव नहीं है, संभव नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर था ये, नोट कर लीजिए इसको। क्वेश्चन का आधा भाग यहाँ पर है, यहाँ के बाद, ठीक है, नोट कर लीजिए। ये क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज का और द्विघात समीकरण का भी ये अंतिम क्वेश्चन है। क्या परिमाप 80 मीटर तथा क्षेत्रफल 400 मीटर के एक पार्क को बनाना संभव है? यदि है तो उनकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात कीजिए। देखिए भाई, यहाँ पर लंबाई चौड़ाई में भी कोई तुलना नहीं है तो परिमाप के माध्यम से होगी। जैसे अभी एक क्वेश्चन लगाया था हमने, माना क्या है, पार्क है, हम्म, माना पार्क की लंबाई, माना पार्क की लंबाई क्या परिमाप 80 मीटर और क्षेत्रफल इतना मीटर के एक पार्क बनाना संभव है। ठीक है, अच्छा एक ही पार्क है, माना पार्क की लंबाई बराबर कितने, एक्स मीटर। ठीक है, लंबाई एक्स मीटर हो गई, तो चौड़ाई कितनी हो जाएगी, चौड़ाई बराबर, तो चौड़ाई बराबर बताइए चौड़ाई कैसे होगी, पार्क के माध्यम से निकालोगे, चाहे क्षेत्रफल के माध्यम से निकाल लो, चाहे परिमाप के माध्यम से निकाल लो, क्योंकि क्षेत्रफल क्या होता है आपका, लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल होता है। तो आपको लंबाई पता चल गई यक्स और क्षेत्रफल कितना दिया गया है 400। आपको चौड़ाई नहीं पता है तो चौड़ाई बराबर क्या हो जाएगा, 400 बटे यक्स। देख रहे हो चौड़ाई कैसे हो गई, सेट समझ में आया, लंबाई गुणे चौड़ाई बराबर क्षेत्रफल, लंबाई है यक्स, चौड़ाई कितनी है पता नहीं हमें, ठीक है, और क्षेत्रफल कितना दिया गया है 400, तो यक्स गुणे चौड़ाई बराबर 400, तो चौड़ाई बराबर यक्स बाई इधर गुणे में इधर बटे में चला जाएगा, तो चौड़ाई बराबर कितनी आ गई आपकी 400 बटे यक्स मीटर। ठीक है, अब परिमाप कितना दिया गया है, परिमाप दिया गया है 80 मीटर, ठीक है। पार्क का परिमाप, पार्क का परिमाप बराबर, परिमाप बराबर क्या होता है, 80 मीटर दिया गया है। और परिमाप का सूत्र क्या होता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर किसके, 80 मीटर के। तो दो से तुरंत काट दो इसको 40, और लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई कितनी है एक्स, चौड़ाई कितनी है 400 बटे एक्स बराबर किसके, 40 के, ठीक है, ये 40 है। अब एक्स की गुणा एक्स में एक्स स्क्वायर प्लस कितना 400, एक्स स्क्वायर प्लस 400 बटे कितना एक्स बराबर 40 के। तो एक्स स्क्वायर प्लस 400, एक्स को इधर ले जाओ कितना हो जाएगा 40 एक्स, इधर उठा लाओ एक्स स्क्वायर माइनस चालीस एक्स प्लस कितना 400 बराबर जीरो के। बी स्क्वायर 440 का वर्ग करो कितना हो, चार चौक सोलह सोलह, ऐसे रफली निकाल लिया करो अब जल्दी से, ठीक है। चेक करने के लिए B square minus four C क्या आएगा, और देखो फोर ए सी करोगे तो चार चौक सोलह सौ, ठीक है, देख रहे हो ना, आ रही बात समझ में। तो देखो सोलह सौ आएगा, सोलह सौ माइनस सोलह सौ क्या हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। इसका मतलब मूल इसके वास्तविक हैं और दोनों ही मूल क्या आने वाले हैं, समान आने वाले हैं, ठीक है। यहां पे लिखेंगे हम B square D is equal to, D is equal to B square minus four A C, क्योंकि देखो सवाल में पूछा गया है कि क्या बनाना संभव है, यदि है तो उसकी लंबाई चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो पहले तो हम इसको ये बताएंगे, इसको ये संभावना देंगे कि भाई आप घबराओ नहीं, बनाना संभव है, ऐसा पार्क बनाया जा सकता है, ठीक है। अब उसकी मेजरमेंट क्या होगी बाद में बताते हैं, ठीक है। D is equal to B square minus four A C, B square, B कितना है आपका माइनस चालीस है, तो माइनस चालीस का वर्ग कर दीजिए, माइनस फोर ए कितना है वन है, सी कितना है चार सौ है, ठीक है। अब माइनस चालीस का वर्ग कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह सौ, ठीक है, माइनस यहां भी चार चौक सोलह सौ, सोलह सौ माइनस सोलह सौ बराबर जीरो, अतः डी इज इक्वल टू क्या आ गया जीरो।